आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स, थोड़ा कीमती समय निकाल कर जरूर पढ़ें। नंबर एक, अपने चेहरे को पिंपल से बचाने के लिए तुलसी का रस जरूर पिएं। नंबर दो, इलायची दांत के नीचे रखकर चबाने से हिलते हुए दांत पत्थर जैसे मजबूत हो जाएंगे। नंबर तीन, करेला खाने से कैंसर का खतरा दूर हो जाता है। नंबर चार, हरी सब्जियों को पकाने से पहले उन्हें दस से पंद्रह मिनट पहले भिगो दीजिए। नंबर पाँच, सिर दर्द होने पर दस ग्राम इमली के गूदे को एक गिलास पानी में मसलकर मिलाकर छान लें और उसमें चीनी मिलाकर पीने से सिर दर्द में आराम मिल जाएगा। नंबर छः, पालक खाने से दिमाग सही ढंग से काम करता है। नंबर सात, पिस्ता में कैलोरी की मात्रा काफी कम होती है। नंबर आठ, दाल बनाते वक्त कई लोग दाल का झाग नहीं निकालते हैं। इस झाग से यूरिक एसिड बढ़ता है और हड्डियों में दर्द शुरू हो जाता है। जब भी आप दाल बनाएं तो झाग को निकाल दें। नंबर आठ, गर्मी के दिनों में कम से कम बादाम खाना चाहिए। नंबर नौ, बाजरे की रोटी खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। नंबर दस, फैटी लीवर से बचने के लिए आपको चीनी का कम से कम सेवन करना चाहिए। नंबर ग्यारह, रोजाना पंद्रह दिनों तक लगातार अनार का सेवन करने से पैरों का दर्द ठीक हो जाता है। नंबर बारह, एक से दो अंजीर रात भर पानी में भिगोकर सुबह खाने से वजन तेजी से कम होगा। नंबर तेरह, लाल सेब दिल की बीमारी और कैंसर से बचाव करने में मदद करता है। नंबर चौदह, हरी मिर्च खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर पंद्रह, सर्दी के मौसम में गुड़ का सेवन करने से शरीर को गर्मी मिलती है। नंबर सोलह, अगर आपके भी ओठ काले पड़ गए हैं और बेजान से दिखते हैं तो नींबू और चीनी मिलाकर ओठों पर स्क्रब करने से ओठों का कालापन दूर होता है और ओठों का रंग गुलाबी होने लगता है। नंबर सत्रह, करी पत्ता हेयर फॉल की समस्या को दूर करता है। नंबर अठारह, राजमा में अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। नंबर उन्नीस, जुबान के नीचे कलौंजी के दाने रखने से बढ़ता हुआ ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। नंबर बीस, सर्दियों के दिनों में अंडा खाना काफी फायदेमंद होता है। नंबर इक्कीस, मूंगफली के दानों को चबा चबा कर खाने से शरीर को ऊर्जा मिलती है। नंबर बाईस, जिन औरतों को पीरियड खुलकर नहीं आता वो सलाद में बंदगोभी के पत्तों को चबाकर खाएं, पीरियड्स खुलकर आने लगेगी। नंबर तेईस, काली चाय पीने से पेट दर्द में आराम मिलता है। नंबर चौबीस, ताजा करी पत्तों का पेस्ट बनाएं और इसमें दो चम्मच प्याज के रस को मिलाएं। इस मिश्रण को अपने बालों में लगाएं और एक घंटे बाद शैम्पू से बालों को अच्छे से धो लें। इससे आपके बाल बहुत जल्दी काले और घने हो जाएंगे। नंबर पच्चीस, कच्ची अदरक खाने से पेट स्वस्थ रहता है। नंबर छब्बीस, महिलाएं क्यों नहीं काटती कद्दू, जानिए इसके पीछे चौंकाने वाली वजह। जब हम सब्जी बनाते हैं तो खुद कद्दू को नहीं काटते हैं, तो इसका कारण क्या है, आइए जानते हैं। लोक मान्यताओं के अनुसार कद्दू को बड़ा या ज्येष्ठ पुत्र माना जाता है। छत्तीसगढ़ समेत कई राज्य में विशेषकर आदिवासी समुदाय की महिलाएं तो आज भी कद्दू को नहीं काटती हैं, क्योंकि इसके पीछे मान्यता है कि कद्दू को काटना बड़े बेटे की बलि देने के समान होता है, इसलिए वो महिलाएं कद्दू को खुद नहीं काटती हैं। इसलिए कद्दू का व्यंजन बनाने से पहले पुरुष इसे काटते हैं, फिर महिला इसके छोटे-छोटे टुकड़े काट सकती है, क्योंकि महिलाएं कद्दू को साबुत नहीं काट सकती। अब चलते हैं नंबर सत्ताईस पर। शहतूत का सेवन करने का मतलब है आप काफी सारे वायरस से शरीर को लड़ने की क्षमता देते हो। नंबर अट्ठाईस, डायबिटीज में कमजोरी होना बेहद आम दिक्कत है। इससे राहत पाने के लिए फलों का सेवन करें। नंबर उनतीस, चाय में सौंफ डालकर पिया करो, कब्ज कैसी भी हो खत्म हो जाएगी। नंबर तीस, दही कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर होता है, जो पेट के लिए किसी रामबाण से कम नहीं है। नंबर इकतीस, आलू हमारे शरीर के लिए स्वास्थ्य वर्धक होते हैं। नंबर बत्तीस, आंवले के बीज का सेवन करने से समय से पहले बाल सफेद नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें, ताकि आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिले। हमेशा खुश रहें, हमेशा स्वस्थ रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ।